नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, रीट परीक्षा तिथि को लेकर आप सभी के ये दिक्कत आ रही है, ये असमंजस हो रखा है कि रीट परीक्षा जून जुलाई में होगी या फिर अप्रैल महीने की 25 दिनांक को होगी। तो दोस्तों, इसी को लेकर इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे। साथ में हम दोस्तों देखेंगे यहाँ पे कि रीट परीक्षा तिथि, रीट परीक्षा तिथि है वो कब होगी, कुल कितने रीट के अंदर आवेदन किए गए हैं, लेवल वन व लेवल टू से कितने आवेदन किए गए हैं, और चौथा टॉपिक है कि करेक्शन आप कब से कब तक कर सकते हो। करेक्शन का मतलब अगर आपने फॉर्म में गलती कर दी है तो उसको आप चेंज कब से कब तक कर सकते हो। चार बातों को लेकर संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से करेंगे दोस्तों। दोस्तों, परीक्षा तिथि को लेकर जो आपके असमंजस बना हुआ है उसका भी मैं यहाँ पे निस्तारण करना चाहूंगा। दोस्तों, आप अंत तक मेरे साथ इस वीडियो को जरूर देखना। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों सभी साढ़े सोलह लाख जो अभ्यर्थी रीट की तैयारी कर रहे हैं उनके पास पहुंचाने का काम आपका है, इसलिए अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो दोस्तों चलते हैं हम वीडियो की ओर। इससे पहले आपको एक छोटी सी जानकारी और दे देता हूं। दोस्तों, अगर आप रीट की 100% तैयारी करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, जो यहाँ पर रीट को लेकर विषय के अनुसार जो क्वेश्चनों के वीडियो आते हैं उनको प्रतिदिन आप जरूर अटेंड करें। दोस्तों दोस्तों विश्वास के साथ कहता हूं कि जो वीडियो मैं लेकर आता हूं इनमें से क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। जो टॉपिक वाइज और विषय के अनुसार मैं यहाँ पे वीडियो दूंगा उनमें से आपको क्वेश्चन बाहर नहीं मिलेगा, इसलिए हर एक वीडियो को आप जरूर अटेंड करने का प्रयास करें। चलते हैं दोस्तों, सबसे बड़ी बात है दोस्तों हमारे रीट परीक्षा तिथि की। तो परीक्षा तिथि की ही बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि रीट की परीक्षा तिथि क्या है, 25 अप्रैल है, वो फिक्स की गई है। लेकिन दोस्तों 25 अप्रैल को ही है महावीर जयंती और इस कारण क्या हो रहा है, रीट परीक्षा तिथि को आगे बढ़ाने का क्या हो रहा है, प्रयास किया जा रहा है या विरोध किया जा रहा है कि रीट 25 अप्रैल को ना हो। लेकिन आप सभी को मैं ये बता देना चाहता हूं दोस्तों कि आप सभी ने देखा होगा जनवरी 2020 के अंदर बहुत विरोध हुआ था व्याख्याता परीक्षा फर्स्ट ग्रेड एग्जाम को लेकर बहुत विरोध किया गया था कि इसकी एग्जाम डेट को आगे बढ़ाया जाए जिससे हमें तैयारी करने का पूर्ण मौका मिल सके, और वही यहाँ पर होगा दोस्तों। वहां पर फर्स्ट ग्रेड में आपने देखा होगा कि एग्जाम डेट नहीं बढ़ाई गई थी, जिस एग्जाम डेट की घोषणा की गई थी उसी दिन एग्जाम हुई थी। यहाँ पर दोस्तों महावीर जयंती के कारण जैन समुदाय विरोध कर रहा है। इसी के साथ बहुत सारे जो विद्यार्थी है रीट की तैयारी कर रहे हैं वो भी रीट एग्जाम डेट को बढ़ाने का क्या कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं दोस्तों कि रीट एग्जाम डेट को आगे बढ़ाया जाए।
कारण यह है कि बहुत सारे जो साथी है पहली बार रीट एग्जाम दे रहे हैं, उनके ये दिक्कत आ रही है कि उन्होंने जो पुराना सिलेबस था वो तो पढ़ लिया, लेकिन बहुत सारा सिलेबस है जो नया ऐड कर दिया गया, इसको लेकर वो भी विरोध कर रहे हैं। लेकिन आप सभी दोस्तों को मैं कहना चाहता हूं कि अभी महीने हैं दो बाकी, और दो महीने मतलब साठ दिन आपके सामने हैं। साठ दिन में आप जितना पढ़ सकते हो उतना पढ़ो दोस्तों। रीट एग्जाम 25 अप्रैल को होना है। व्याख्याता परीक्षा के अंदर जयपुर के अंदर कितने दिन तक धरना दिया गया, लोग टंकियों पर चढ़ गए, विद्यार्थी टंकियों पर चढ़ के विरोध कर रहे थे कि रीट एग्जाम सॉरी व्याख्याता परीक्षा को आगे बढ़ाया जाए, लेकिन शिक्षा मंत्री ने जिस डेट को बोला था उसी डेट को एग्जाम करवाया था। और ऐसा ही दोस्तों आपको रीट एग्जाम में मिलने वाला है। हाँ, हो सकता है महावीर जयंती है, एक या दो दिन आगे पाछे हो सकती है, लेकिन होगी दोस्तों 25 अप्रैल के आसपास ही। ये मत सोचो कि जून जुलाई अगस्त के अंदर रीट एग्जाम जाएगा, हमारे पास बहुत समय है, हम तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों फिर कहना चाहता हूं, कल करे सो आज करे, आज कर, आज करे सो अब, मतलब आपके पास 60 दिन है। 60 दिनों का ये मतलब मत सोचो कि 60 दिन है तैयारी कर लेंगे, ये सोचकर चलो कि 25 अप्रैल मतलब 5 दिन बचे हैं, और 5 दिन में आप जितनी मेहनत कर सकते हो उस हिसाब से मेहनत करने लग गए तो आप रीट एग्जाम फाइट कर सकते हो। बहुत फार्म भरी गए हैं दोस्तों, बहुत ही अधिक फॉर्म है वो रीट के अंदर भरे गए हैं। सबसे ज़्यादा पहली बार रीट के अंदर इतने फॉर्म भरे गए हैं। जो रीट एग्जाम है वो बहुत कठिन होगा, मेरिट हाई जाने वाली है दोस्तों, इसलिए आप अपनी तैयारी है उसको काफ़ी डीपली करते रहो दोस्तों। तो ये रही हमारे reet exam date को लेकर। फिर आप सभी को आश्वस्त कर देता हूं, रीट एग्जाम 25 अप्रैल को ही होना है, एक दो दिन आगे पीछे हो सकता है, इससे ज़्यादा कुछ परिवर्तन नहीं होने वाला है दोस्तों। आपके अंदर कुछ भी असमंजस है या आपको भ्रामक सूचनाएं मिल रही है तो उनसे आप बचकर रहें और अपनी तैयारी पे ध्यान देते रहिए दोस्तों। चलते हैं दोस्तों दूसरी खबर की ओर। दूसरी खबर है दोस्तों कि रीट के अंदर कुल कितने फॉर्म भरे गए हैं और लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड से कुल कितने फॉर्म है वो भरे गए हैं दोस्तों। तो आप सभी के सामने है दोस्तों, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो रीट के अंदर कुल आवेदन कितने लगे हैं, सोलह लाख इकसठ हजार नौ सौ अट्ठासी कुल आवेदन रीट के अंदर लगे हैं दोस्तों। लेवल फर्स्ट से लगे सात लाख उनसठ हजार पाँच सौ चौहत्तर, लेवल टू में लगे हैं नौ लाख दो हजार चार सौ चौदह। दोस्तों रीट में पहली बार ऐसा हुआ है कि सोलह लाख इकसठ हजार नौ सौ अट्ठासी फार्म लगाए गए हैं दोस्तों। बहुत अधिक फार्म इस बार रीट के अंदर लगे हैं दोस्तों। 10 से 11 लाख फार्म लगते थे, इस बार 5 से 6 लाख फार्म है वो एक्स्ट्रा रीट के अंदर लगे हैं दोस्तों। तो इससे आपको यहाँ पर अंदाज़ा हो रहा होगा कि एग्जाम है वो आपके लिए सरल नहीं होगा, बहुत कठिन रहेगा, मेरिट हाई जाने वाली है दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं राजस्थान से। तो राजस्थान से लगे हैं ग्यारह लाख चौबीस हजार दो सौ बीस और अन्य राज्यों से लगे हैं वो लगे हैं पाँच लाख सैंतीस हजार सात सौ अड़सठ।
अब बात करते हैं दोस्तों आगे हम कि विषय के अनुसार लेवल टू, लेवल टू के अंदर आपको दिया गया था दो ऑप्शन, एक भर सकते थे सामाजिक विज्ञान से, एक भर सकते थे विज्ञान गणित से, और जो कॉमर्स वाले विद्यार्थियों को शामिल किया गया था वो सामाजिक विज्ञान से फॉर्म भर सकते थे। देखते हैं सामाजिक विज्ञान में कितने लगे हैं, तो सामाजिक विज्ञान में फॉर्म लगे हैं छः लाख अठहत्तर हजार एक सौ एक और गणित विज्ञान से लगे हैं दो लाख चौबीस हजार तीन सौ तेरह फॉर्म। इस प्रकार कुल टोटल फॉर्म लगे हैं लेवल वन, लेवल टू और लेवल टू में सामाजिक और गणित विज्ञान को मिलाकर सोलह लाख इकसठ हजार नौ सौ अट्ठासी फॉर्म दोस्तों। लगभग ये मान सकते हो कि सत्रह लाख फॉर्म आप समझकर चल सकते हो दोस्तों। तो इस दृष्टि से आपको देखा जाए तो दोस्तों आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। अगर आप पूरा समय इन साठ दिनों का है वो रीट एग्जाम की तैयारी प्रिपरेशन में दे देते हो तो आप सिलेक्शन ले सकते हो। पिछली बार की तरह नहीं है कि जो मेरिट है उसी लेवल पर जाएगी। दोस्तों अभी बोल रहा हूँ पाँच से आठ परसेंट तक मेरिट है वो हाई जाने के चांस है इस बार। तो अपनी तैयारी है उसको दम लगाकर करो दोस्तों, जितनी मेहनत कर सकते हो उतनी मेहनत करो। और दोस्तों आपकी हेल्प के लिए और आपके सहायता के लिए मैं यहाँ पर इस चैनल के ऊपर मेन मेन जो टॉपिक है उनके क्वेश्चनों के वीडियो जरूर लेकर आऊँगा, उनको आप जरूर देख लेना। इसलिए चैनल अभी सब्सक्राइब कर लेना जिससे आपको दिक्कत ना आए, वो वीडियो आपको बाद में मिले या ना मिले, आप जैसे ही नोटिफिकेशन आपके पास आए वो वीडियो एक बार जरूर समय निकाल कर देखते रहिए दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट हम देखेंगे रीट फॉर्म में अगर आपने कुछ मिस्टेक कर दी, कुछ गलती कर दी तो उसका क्या करेंगे, उसका भी आप करेक्शन कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों करेक्शन कब कर सकते हो आप? 22 फरवरी से लेकर 25 फरवरी के मध्य अगर रीट फॉर्म के अंदर, रीट फॉर्म में आपके कुछ भी मिस्टेक हो गई है, कुछ भी मिस्टेक या कुछ भी गलती आपसे हो गई है तो उसको आप क्या कर सकते हो, करेक्शन कर सकते हो, उसको एडिट कर सकते हो दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों। और बहुत सारे साथियों के मेरे पास मैसेज भी आ चुके हैं कि सर हमारे कुछ ना कुछ फॉर्म के अंदर गलती हो गई है तो उसका हम क्या करें। तो उन सभी के लिए मैं ये वीडियो बता रहा हूँ कि आप कल यानी आज इक्कीस है, कल बाईस फरवरी से लेकर पच्चीस फरवरी तक अपनी जो करेक्शन है, जो फॉर्म में गलती है उसको सुधार सकते हो दोस्तों। दोस्तों ये चार मुख्य बातें आपके सामने में लेकर आया था जो यहाँ पर मैंने आप सभी को बता दी। फिर एक बार सभी से आग्रह करता हूं कि दोस्तों रीट एग्जाम 25 अप्रैल को होना है, आप इस भरोसे मत बैठ जाना कि रीट एग्जाम जून जुलाई अगस्त में होगा। अभी बोल रहा हूं रीट एग्जाम 25 अप्रैल को ही होना है। हाँ, हो सकता है एक दो दिन आगे पीछे हो, लेकिन होगा 25 अप्रैल के लगभग ही दोस्तों। तो आप अपनी तैयारी को जितना समय दे सकते हो उतना समय दें और प्रतिदिन आप जो इस चैनल पर क्वेश्चनों के वीडियो आते हैं उनको जरूर अटेंड करने का प्रयास करें दोस्तों। आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आपने इस वीडियो को समय निकाल कर देखा और आप अपनी तैयारी है उसको अधिक से अधिक करने का प्रयास करोगे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।